अगर आप एक महिला हैं और आपके पीरियड मिस हो चुके हैं, लेकिन जब आप प्रेग्नेंसी टेस्ट करती है तो प्रेग्नेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है और एक बार नहीं कई बार प्रेग्नेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है, तो ऐसी सिचुएशन में आप बहुत ज़्यादा घबरा जाती हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। प्रेग्नेंसी टेस्ट का रिजल्ट तो नेगेटिव है, यानी कि प्रेग्नेंट तो है नहीं, फिर भी पीरियड्स मिस क्यों हो रहे हैं। तो दोस्तों घबराइए नहीं, आज की ये वीडियो खास आप ही के लिए है। आज की ये वीडियो देखने के बाद आपकी ये वाली कन्फ्यूज़न पूरी तरीके से दूर हो जाएगी और आप जान जाएंगी कि ऐसा क्यों हो रहा है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों अब आपको बताते हैं कि ऐसा होता क्यों है कि आपका प्रेग्नेंसी टेस्ट तो बार-बार नेगेटिव आ रहा है लेकिन आपके पीरियड भी मिस हो चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, पीरियड मिस होने के दो ही सबसे मेन कारण होते हैं। पहला कारण तो ये होता है कि या तो आप प्रेग्नेंट हैं और दूसरा कारण ये होता है कि अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो शरीर में हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाते हैं, जिसकी वजह से पीरियड मिस हो जाते हैं। अब दोस्तों आपकी सिचुएशन है दूसरी वाली, जिसमें आप प्रेग्नेंट नहीं हैं, क्योंकि अगर आप प्रेग्नेंट होती तो आपका प्रेग्नेंसी टेस्ट पॉजिटिव रिजल्ट ही दिखाता, ना कि नेगेटिव रिजल्ट। तो दोस्तों आखिर अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो फिर और कौन-कौन सी वजह है जिसकी वजह से आपका पीरियड मिस हो गया है, जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हैं। तो दोस्तों पहली गलती होती है गलत खान पान। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आजकल लोग इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं कि उनके पास खुद के लिए ज़रा सा भी टाइम बिल्कुल नहीं होता है, जिसके चलते हुए वो बहुत ज़्यादा गलत खान पान खाते हैं, गलत लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं, खुद को बिल्कुल टाइम नहीं देते हैं, जिसकी वजह से शरीर में दिन ब दिन हार्मोनल बैलेंस बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से भी आपका पीरियड मिस हो जाता है। दोस्तों बात करते हैं दूसरे कारण की। दूसरा कारण होता है स्ट्रेस भरी लाइफस्टाइल। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों अगर आपकी लाइफस्टाइल ऐसी हो गई है जिसमें आपके टेंशन का लेवल बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील होता है, आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस फील कर रहे हैं, तो इसकी वजह से भी शरीर में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का लेवल बिगड़ जाता है और इस लेवल के बिगड़ने के बाद आपका जो पीरियड सर्कल है उस पर इससे इफेक्ट पड़ता है और पीरियड सर्कल मिस हो सकता है। तो इससे दूर रहने का एक ही उपाय है, आप जितना जल्दी हो सके स्ट्रेस भरी लाइफस्टाइल को छोड़ें, तनाव मुक्त रहें। जितना जल्दी आप तनाव मुक्त रहेंगे ये प्रॉब्लम आपकी वापस से धीरे-धीरे करके सॉल्व हो जाएगी।
और आपका पीरियड सर्कल वापस से रेगुलर हो जाएगा। दोस्तों, अगली वजह की बात करते हैं। अगली वजह होती है अनप्लान प्रेगनेंसी। जी हाँ, देखिए हम सभी अच्छी तरह से एक बात जानते हैं कि प्लान्ड प्रेगनेंसी जो होती है उसमें इस तरह की कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन अनप्लान्ड प्रेगनेंसी में क्या होता है कि आपने प्रेगनेंसी प्लान नहीं की होती है लेकिन फिर भी प्रेगनेंसी हो जाती है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए आप गर्भ निरोधक टेबलेट खा लेती हैं, पिल्स वगैरह खा लेती हैं, जिसकी वजह से भी आपके पीरियड मिस हो सकते हैं। तो ये भी एक वजह है पीरियड मिस होने की। इसके अलावा अगली वजह है कि बहुत ज़्यादा अगर आप एक्सरसाइज कर लेती हैं तो आपको पीरियड मिस हो सकते हैं। जी हाँ, देखिए आप अगर रेगुलर एक्सरसाइज करती हैं और रेगुलर हिसाब से करती हैं, मतलब कि जितना एक्सरसाइज आप करती हैं केवल उतना ही रोज़ करती हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हम कर लेते हैं जिसकी वजह से भी ये शरीर को इफ़ेक्ट करता है और इसकी वजह से ख़ास तौर पर महिलाओं को पीरियड मिस होने वाली प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो ये भी एक परेशानी है। दोस्तों, अगला कारण खास तौर पर उन महिलाओं को होता है जो नई-नई माँ बनी है, जो कि ब्रेस्ट फीडिंग करती है। यदि आप अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, स्तनपान कराती हैं, तो इसकी वजह से भी पीरियड मिस हो सकता है। इसके अलावा आपको बता दें कि लंबे समय से अगर आप बीमार चल रही हैं तो बॉडी में मिनरल्स और विटामिन्स की काफ़ी कमी हो जाती है, जिसकी वजह से भी पीरियड मिस हो सकते हैं और बॉडी में हार्मोन का लेवल बिगड़ जाता है। तो अगर आप लंबे समय से बीमार हैं तो बीमारी के बाद आपका पीरियड सर्कल वापस से जब आप हेल्दी हो जाएंगे, बीमारी दूर हो जाएगी तो रेगुलर हो जाएगा। अब बताते हैं आपको आखिरी कारण, जब पीरियड प्रेगनेंसी टेस्ट तो नेगेटिव आता है लेकिन पीरियड मिस हो रहा है, तो उसका आखिरी कारण ये है कि अचानक से ऐसा हुआ है आपके साथ कि आपका वजन बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ बढ़ गया है, अचानक से आपने वेट गेन कर लिया हो, मतलब कि एक महीने के अंदर अंदर ही 10 से 15 किलो वजन आपका बढ़ गया है, तो इस वजह से भी शरीर के अंदर हार्मोनल इफेक्ट होता है, हार्मोनल इम्बैलेंस की शिकायत होती है और इस वजह से आपका पीरियड सर्कल बिगड़ सकता है, यानी कि आपके पीरियड मिस हो सकते हैं। तो देखा आपने दोस्तों, ये थी वो मेन वजह जिसकी वजह से आप प्रेग्नेंट तो नहीं होती हैं, जिसकी वजह से प्रेग्नेंसी टेस्ट नेगेटिव आता है लेकिन फिर भी पीरियड मिस हो जाते हैं। तो उसके पीछे की सारी वजह आज की इस वीडियो में हमने बताई। उम्मीद करता हूं कि इसके बाद आपके दिमाग में कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों यही थी मेरी आज की जानकारी जो होती यहीं ख़त्म। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।